नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक है विश्व के प्रमुख देशों की संसद के नाम, यानी कि हम इस वीडियो में विश्व के प्रमुख देशों की संसद के बारे में बात करेंगे तथा जानेंगे कि जो विश्व के प्रमुख देश हैं उनके यहाँ जो संसद हैं उसको किस नाम से जाना जाता है। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं और देख लेते हैं कि विश्व के प्रमुख देशों के संसद के नाम क्या-क्या हैं। इसके साथ ही इस वीडियो के लास्ट में हम कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को भी सॉल्व करेंगे, जिससे आपके दिमाग में यह टॉपिक पूरी तरह से बैठ जाएगा। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले रूस, तो रूस की संसद को हम ड्यूमा के नाम से जानते हैं। उसके बाद स्पेन की जो सांसद है, संसद है, उसको हम कोर्टेस के नाम से जानते हैं। किस नाम से? तो स्पेन की संसद को हम कोर्टेस के नाम से जानते हैं। उसके बाद ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा की संसद को पार्लियामेंट कहा जाता है। इसके बाद हमारे देश भारत की में जो है उसको संसद ही कहते हैं, तो इसे भी आप याद रखिएगा। रूस की संसद को ड्यूमा कहते हैं, स्पेन की संसद को कोर्टेस कहते हैं और ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा इन तीनों की संसद को पार्लियामेंट कहा जाता है तथा भारत में इसको संसद ही कहते हैं, तो इसे आप याद रखिएगा। इसके बाद जापान देश की जो संसद है उसको हम डायट के नाम से जानते हैं। उसके बाद भूटान की जो संसद है उसको हम त्योन गदू के नाम से जानते हैं। किस नाम से? तो त्योन गदू के नाम से हम जानते हैं भूटान देश की संसद को। इसके बाद नेपाल की संसद की अगर हम बात करें तो नेपाल की जो संसद है उसको हम राष्ट्रीय पंचायत के नाम से जानते हैं। इसके बाद बांग्लादेश की जो संसद है इसको हम जाति संसद के नाम से जानते हैं, तो इसे आप जरूर याद रखिएगा। जापान की संसद को हम डायट के नाम से जानते हैं, भूटान की संसद को हम त्योन गदू के नाम से जानते हैं, नेपाल की संसद को हम राष्ट्रीय पंचायत के नाम से जानते हैं। उसके बाद बांग्लादेश की संसद को हम जाति संसद के नाम से जानते हैं। अगला हमारा है अफगानिस्तान। तो अफगानिस्तान की संसद को किस नाम से जाना जाता है? तो सोरा के नाम से। तो आप याद रखिएगा अफगानिस्तान की जो संसद है उसको सोरा कहा जाता है। उसके बाद अमेरिका की जो संसद उसको हम कांग्रेस के नाम से जानते हैं। आप याद रखिएगा अमेरिका की जो संसद है उसको हम कांग्रेस के नाम से जानते हैं। उसके बाद पाकिस्तान की संसद को मजलिस ए सूरा के नाम से जाना जाता है। उसके बाद मिस्र की संसद को पीपुल्स असेंबली कहा जाता है, तो इसे आप याद रखिएगा। अफगानिस्तान की संसद को सोरा कहा जाता है, यूएसए यानी अमेरिका की संसद को कांग्रेस कहा जाता है। उसके बाद पाकिस्तान की संसद को मजलिस ए सूरा कहा जाता है। उसके बाद मिस्र की संसद को पीपुल्स असेंबली कहा जाता है। अगला हमारा है चीन, तो चीन की संसद को कहा जाता है नेशनल पीपुल्स कांग्रेस, जरूर याद रखिएगा आप इसे। उसके बाद जर्मनी की संसद को हम कहते हैं बुंडेस्टाग, तो इसे भी आप याद रखिएगा। उसके बाद मंगोलिया की संसद को खुरल कहा जाता है। उसके बाद इजराइल की संसद को नेसेट कहा जाता है, तो इसे आप याद रखिएगा। चीन की संसद को हम कहते हैं नेशनल पीपुल्स कांग्रेस, जर्मनी की संसद को हम कहते हैं बुंडेस्टाग, उसके बाद मंगोलिया की संसद को हम कहते हैं खुरल और इजराइल की संसद को हम कहते हैं नेसेट। अगला हमारा है मालदीव और ईरान, इन दोनों की संसद को हम मजलिस के नाम से जानते हैं। उसके बाद स्वीडन की संसद को हम रिस्क डॉग के नाम से जानते हैं। उसके बाद पोलैंड की संसद को हम सोजिम के नाम से जानते हैं तथा हमारे प्यारे देश भारत में इसको संसद ही कहा जाता है। तो यहाँ पे हमने कुछ प्रमुख देशों के बारे में बात की तथा वहाँ पे उसकी संसद को किस नाम से जाना जाता है यहाँ पे हमने देख लिया है। अब हम आगे के स्लाइड में कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को सॉल्व करेंगे जिससे यह जो टॉपिक है आपका पूरी तरह से तैयार हो जाएगा। तो आइए वीडियो में और आगे बढ़ते हैं। तो पहला प्रश्न हमारा है, निम्न में से किस देश की संसद को पार्लियामेंट के नाम से जाना जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा, यानी उपयुक्त सभी। ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया और कनाडा की जो संसद है उसको पार्लियामेंट के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन जो डी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से किस देश की संसद को मजलिस कहा जाता है? मोस्ट इंपॉर्टेंट। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हमारा मालदीव और ईरान, यानी ऑप्शन सी, ए और बी जो हमारे हैं वो बिल्कुल सही है। मालदीव और ईरान देश की संसद को मजलिस के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है, आप इसे याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, रूस देश में स्थित संसद को किस नाम से जाना जाता है? यहाँ पे पूछा जा रहा है कि जो रूस की संसद है उसको किस नाम से जाना जाता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा है ऑप्शन डी, ड्यूमा के नाम से। किस नाम से? तो रूस की जो संसद है उसको हम ड्यूमा के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन जो डी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, पीपुल्स असेंबली नाम की संसद निम्न में से किस देश की है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा है ऑप्शन सी, मिस्र। मिस्र देश की संसद को हम पीपुल्स असेंबली के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन जो सी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से किस देश की संसद में सीनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव नामक दो सदन होते हैं? मोस्ट इंपॉर्टेंट आपको बताना है कि वह कौन से देश की संसद है जिसमें सीनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव नामक दो सदन पाए जाते हैं।
तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा है ऑप्शन सी, जो होता है यूएसए यानी अमेरिका की संसद है उसको हम कांग्रेस के नाम से जानते हैं। सब, सबसे पहले आपको यह पता होना चाहिए कि अमेरिका की जो संसद है उसको कांग्रेस कहा जाता है तथा अमेरिका की कांग्रेस में दो सदन होते हैं, कौन-कौन से? सीनेट और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव। तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से किस देश की संसद में हाउस ऑफ लॉर्ड्स और हाउस ऑफ कॉमन्स नामक दो सदन होते हैं? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा है ब्रिटेन। ब्रिटेन की जो संसद है इसको हम पार्लियामेंट के नाम से जानते हैं, इसे आप याद रखिएगा। तो ब्रिटेन की जो संसद है उसको हम पार्लियामेंट के नाम से जानते हैं तथा ब्रिटेन के पार्लियामेंट में दो सदन होते हैं, कौन-कौन से? एक होता है हाउस ऑफ लॉर्ड्स और हाउस ऑफ कॉमन्स। तो इसे आप जरूर याद रखिएगा, ये दो प्रश्न कई बार एग्जाम्स में पूछे गए प्रश्न हैं। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से किस देश की संसद को नेशनल पीपुल्स कांग्रेस कहा जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हमारा है ऑप्शन बी, जो चीन देश की संसद है उसको नेशनल पीपुल्स कांग्रेस के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन जो बी है इसका बिल्कुल से आप इसे याद रखिएगा, ऑप्शन बी यानी चीन। अगला प्रश्न हमारा है, नेपाल देश की संसद को किस नाम से जाना जाता है? तो नेपाल की जो संसद है इसको हम राष्ट्रीय पंचायत कहते हैं, यानी ऑप्शन जो सी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है, नेपाल देश की संसद को राष्ट्रीय पंचायत के नाम से जाना जाता है। तो ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से किस देश की संसद के उच्च सदन को राज्यसभा के नाम से जाना जाता है? I hope इसका जवाब आप सभी को पता होगा। तो राइट आंसर इसका है ऑप्शन बी, यानी हमारे प्यारे देश भारत में जो उच्च सदन होता है संसद का उसको राज्यसभा कहते हैं तथा हमारा लोअर हाउस कौन सा होता है? तो हमारा लोअर हाउस यानी निम्न सदन होता है लोकसभा। तो इसे भी आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न हमारा है, निम्न में से किस देश की संसद को जातीय संसद के नाम से जाना जाता है? तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा हमारा बांग्लादेश। तो बांग्लादेश की जो संसद है उसको हम जातीय संसद के नाम से जानते हैं। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। तो दोस्तों यहाँ पे हमने विश्व के प्रमुख देशों की संसद के नाम से जुड़े जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज बन सकते थे उनको भी हमने कवर कर लिया है। तो I hope आपको वीडियो जरूर पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.